हेलो दोस्तों, आज तारीख 13 नवंबर 2021 को एचपी बोर्ड द्वारा HPTET ARTS हेल्ड करवाया गया, जिसका मैं जीके सेक्शन डिस्कस कर रही हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन था, अयोध्या में बाबरी मस्जिद का ढांचा कब गिराया गया था? तो राइट आंसर है बी, सिक्स दिसंबर 1992। सेकंड क्वेश्चन है, कौन से देश तीसरे विश्व के नाम से जाने जाते हैं? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, विकासशील देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी संस्था भारत में डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म संचालित करती है? तो राइट आंसर है बी, नागरिक उड्डयन महानिदेशालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आया राम और गया राम की राजनीति शुरू हुई थी, ये कहाँ से हुई थी? ये हुई थी हरियाणा से। तो राइट आंसर है हरियाणा। ये कब हुई थी? 1967 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो राइट आंसर है सी, धर्मेंद्र प्रधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? तो राइट आंसर है option number A, Bhupendra Bhai Patel. Next question है, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 1993। और ये कब हुई थी? 12 अक्टूबर 1993 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, नानावती आयोग संबंधित है। तो राइट आंसर है सिख विरोधी दंगे से। राइट आंसर आ गया आपके पास ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट शतक बनाने वाली पहली महिला क्रिकेटर कौन थी? तो राइट आंसर है Smriti Mandhana, option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 130, कानू सान, सान्याल किस आंदोलन से संबंधित है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नक्सलवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 131, निम्नलिखित में से किस नदी का आयात सबसे अधिक है? यहाँ पे पूछा है वॉल्यूम, अकॉर्डिंग टू वॉल्यूम, तो राइट आंसर आपके पास आ गया चिनाब। अगर आपसे लेंथ वाइज पूछा जाता तो आपके पास राइट आंसर आना था सतलुज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालयन पोलिंड्री नामक किताब के लेखक कौन है? तो राइट आंसर है D N Majumdar, option number C. Next question है, हिमाचल का सबसे लंबा पुल कौन सा है? तो राइट आंसर है यमुना, यमुना पुल, पांवटा साहिब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा जिला कब बना? तो राइट आंसर है option number A, first September 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, हिमाचल प्रदेश के से प्रथम सेना प्रमुख कौन थे? तो राइट आंसर है option number D, general V N Sharma.
नेक्स्ट क्वेश्चन है 136, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार कौन थे? तो राइट आंसर है Rishabh Nath, option number D. Next question है, धारा 370 कब समाप्त किया गया? तो राइट आंसर है option number A. Next question है, नवनिर्माण आंदोलन में आंदोलन किस राज्य से शुरू हुआ? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए गुजरात से 1974 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ी चित्रकला नामक किताब के लेखक कौन है? तो राइट आंसर है आपके पास option number C Kishori Lal Vaidya. Next question है क्वेश्चन नंबर 140, निम्नलिखित में से में कौन आर्किटेक्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर है doctor Y S Parmar. Question number 141, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव कौन है? तो राइट आंसर है आपके पास option number A Anil Khachi. Next question है 142, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं? तो राइट आंसर आपके पास राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का प्रथम कॉमेडी सीरियल कौन सा है? तो राइट आंसर है आपके पास प्रिंस का पिटारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 144, निम्नलिखित में से किस जिले में अदरक का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो आपके पास राइट आंसर है option number C Sirmaur. Next question है 145, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? तो राइट आंसर है आपके पास Chamba, option number A. Next question है 146, ऑपरेशन ब्लू स्टार कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 146 का राइट आंसर है बी फर्स्ट जून 1984 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोडो समस्या किस राज्य से संबंधित है? राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर सी असम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 148, एशियन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर डी 8 अगस्त 1967 को ही थी। ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 149, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर है आपके पास option number C doctor Shyama Prasad Mukherjee. Next question है, कालेलकर आयोग स्थापित किया गया था। तो राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर, तो राइट आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर ए जनवरी 1953। ये कब हुआ था? 29 जनवरी 1990, 1953 को। Thank you friends.